नमस्कार मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है GURUMUKHI SADHANA चैनल पर और मैं ज्ञानूराम आशा करता हूं कि आप सभी भाई बहन अच्छे होंगे, वह स्वस्थ होंगे। मित्रों, बहुत सारे साधक भाई मेरे से जंजीरों के बारे में पूछ रहे थे, उन्होंने कई सारे साधकों ने मैसेज किए, कमेंट पे कमेंट आए, इसलिए मित्रों मैं आज भैरव जंजीरा लेके आया हूँ। ये भैरव जंजीरा है मित्रों, ये पूरे नेट पे यूट्यूब पे कहीं पर भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ये मैं ये जो है ये खाते का जंजीरा होता है, ठीक है। ये हर एक के पास नहीं मिलता है। ये राजस्थानी भाषा में है थोड़ा और हमारे बुजुर्गों द्वारा प्राप्त हुआ है। और इस जंजीरे को जो प्रयोग करते हैं वो खास करके मैली विद्याओं में प्रयोग करते हैं। कैसी भी मैली विद्या हो, जिन हो मैला, भूत हो मैला, प्रेत हो मैला, मैलड़की हो, मैलड़ी हो, कुछ भी हो, गंदी से गंदी विद्या को इसमें भैरव बाबा की शक्ति से और 64 योगिनियों की शक्ति से कैसी भी वो चीज़ हो उसको हटना ही पड़ता है गुरु गोरखनाथ जी की शक्ति से। ये नाथ संप्रदायों में चलता है मित्रों। तंत्र आप सभी को पता है कि ता-, जो तंत्र है इनके सभी के जो ज्ञाता है वो गुरु गोरखनाथ ही थे और सब तंत्र के ज्ञाता गुरु गोरखनाथ ही, तो उन्हों विद्या में हर एक चीज़ें होती है। तो मित्रों, इससे पहले आपको, आपसे मैं कुछ सलाह लेना चाहता हूँ और आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप में से बहुत सारे नए साधक जुड़े हैं और कई सारे ऐ-, ऐसे साधक हैं जिन्होंने आज तक वो भक्ताई का काम करते हैं ना, भक्ताई का काम करते हैं, लोगों का तंत्र काट वगैरह करते हैं, लेकिन उनको पूरा तांत्रिक नहीं बन पाए, पूरे तरीके के मंत्र नहीं बन पाए उन्हों के पास। तो मैंने आप सभी के लिए एक चीज़ बनाई है कि मैं सिर्फ 3 देवताओं की आपको साधना बताऊंगा और उनका पूरा तंत्र सिखाऊंगा। वैसे यूट्यूब पे आएंगे वो अलग है, इसका जो मैं बता रहा हूँ इसको, इसका मित्रों मेरा शुल्क लगेगा। मेरी पूरी वीडियो ध्यान से देखना और मैं जंजीरा भी बताऊंगा। देखो, कोई हनुमान साधक है तो उनको हनुमान बाबा के हर प्रकार के मंत्र दिए जाएंगे और पूरा हनुमान बाबा का पूरे 50 से कम मंत्रों में मित्रों तंत्र सीख जाता है। कोई भी आदमी है 50 से कम मंत्रों में अपना इष्ट के सीख जाता है तंत्र, और कैसी भी विद्या की वो काट जान लेता है, लेकिन उसकी करे तो। तो अभी मैं भैरव जी का ये आयोजन मैं शुरू करूंगा आप सभी की सलाह से, और आप सभी जुड़ेंगे तो ही शुरू करूंगा, ठीक है ना। उसमें ग्रुप लगेगा, मेरा ग्रुप रहेगा, उसका सिर्फ 4100 रुपये चार्ज है, एक बार ही लिया जाएगा, आइंदा नहीं, यानी 4100 रुपये। उसमें मैं 3 देवताओं के, सिर्फ एक महाकाली का और भैरव जी का और हनुमान जी का, इन 3 देवताओं की साधना करवाऊंगा, ठीक है।
इसके अलावा किसी देवता की अभी साधना नहीं कराऊंगा, इन तीन देवताओं की साधना कराऊंगा। और बाकी जो साधना रहेगी तो वो भैया अपनी मर्जी पे करे, या कोई अपने परी जिन वगैरह के लेना चाहते तो वो अपनी एक्स्ट्रा फीस और अलग से ले सकते हैं, उनकी अलग चीज़ रहेगी। इन चीज़ों की मैं साधना इसलिए करा रहा हूँ कि मेरे साधक भाई वो पूरा सीख सके। जैसे अभी महाकाली का, तो महाकाली का पूरा विधान उनको आना चाहिए, ठीक है ना मित्रों। अभी किसी के पास महाकाली ने वो बेचारे पूजा भी करें, पाठ भी करें, उनको मंत्र भी नहीं आते महाकाली के, मतलब आई गए तो वैसे काट वाले नहीं आते। क्या मतलब है कि तुम साधना तो करो हनुमान जी की मेरी तरह, और साधना तो करो हनुमान जी की, प्रयोग दूसरे मंत्र से करो, ऐसा नहीं। अगर एक ही इष्ट रखना है तो एक इष्ट के आपको हर प्रकार के मंत्र मिलेंगे, हर तंत्र काटने के मंत्र मैं दूंगा, और वो इष्ट प्रत्यक्षीकरण तक मैं करवाऊंगा। इकतालीस सौ रुपये लगेंगे मित्रों, ठीक है। हनुमान जी के, भैरव जी के और महाकाली के, इन तीन की साधना कराऊंगा। उसमें से टोटल इस ग्रुप में टोटल के टोटल मंत्र आपको मिल जाएंगे। तीस से ज़्यादा मंत्र होते हैं, तीस से तीस से तीस से लेके पचास तक के बीच में मंत्र रहते हैं मित्रों, इतने मंत्र रहते हैं। और उसमें से आपको कोई सिद्ध नहीं करना पड़ता, सब स्वयं सिद्ध रहते हैं, ठीक है ना। वैसे याद उनको करना पड़ेगा, और जो भैरव बाबा का पूजा का तरीका बताऊंगा वो तरीका से करना है, ठीक है ना। इन्हीं मंत्रों में से आपको प्रत्यक्षीकरण हो जाएगा और इन्हीं मंत्र से आप हर चीज़ की काट कर सकोगे। तो इस ग्रुप में कोई भी जुड़ना चाहता है तो वो भैया इकतालीस सौ रुपये उनको बता देता हूँ, चार्ज लगेगा और आपको जोड़ दिया जाएगा। और इन तीनों में से एक देवता की साधना करवाई जाएगी, कोई भी, चाहे हनुमान जी के लिए चाहे किसकी भी ले। फालतू में मैसेज करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा, जानकारी मैंने बता दी। अगर किसी को समझ ना आए तो वो और मेरे को कहे तो मैं उसको वीडियो एक बना दूंगा स्पेशल। अब आज का मंत्र सुना देता हूँ। मंत्र है मित्रों, ओम नमो आदेश गुरु नाथ जी गुरु जी को आदेश। ओम गुरु जी काला भैरू गोरा भैरू भैरू रंग बिरंगा, काला भैरू विकराल भैरू चले, संग में कौन कौन चले, बावन भैरव चले, चौसठ योगिनी चले, अपना बंधन बांधता चले, औरों का बंधन खोलता चले, अपनी चौकी बैठाता चले, औरों की चौकी हटाता चले, आकाश बांधू पाताल बांधू, अस्सी को उसकी मूठ बांधू, भूत बांधू पलित बांधू, डाकण बांधू सिमारी बांधू, धोबी का नाद बांधू, भंगी का जिन बांधू, धो, धोबी का जिन बांधू, मैली कुशली विद्या बांधू बांध, रगत मैली बांधू, मेलड़ी पकड़, रगत मेलड़ी की, की मेलड़ की पकड़। ये मित्रों मेलड़ की है, दो जगह शब्द है, ये मेलड़ की है, मेलड़ी नहीं है, मेलड़ी माता नहीं, मेलड़ी ये अलग चीज़ होती है। हाँ, रगत मेलड़ी पकड़ पकड़ के लाया, हाथ में हथकड़ी, पाँव में बेड़ी, गले में टोक डलाई के, यदि इस वक्त खेल ना खिलाए तो माता कालिका का दूध पिया हराम करे। दुहाई शमशान काली की, गुरु गोरखनाथ की, दुहाई गुरु गोरखनाथ की, ये मंत्र है मित्रों, ठीक है ना। मंत्र मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, बहुत पावरफुल है।
अब इनों का तरीका है, प्रयोग मैं बता देता हूँ, इसलिए आप सभी लोग कंफ्यूज हैं और मैं भी कंफ्यूज हूँ। अब आप सभी साधक पूछते हैं कि एक मंत्र ऐसा डाले उसमें सब आप तंत्र सीखे हैं ना, ऐसा पूछते हैं ना। अभी हनुमान जंजीरा के मेरे साधक भाई जितने थे वो सब यही पूछ रहे हैं कि गुरुदेव उसके बाकी वाले प्रयोग बताओ, बाकी वाले प्रयोग बताओ। तो मैंने आप सब की, मैंने आप सब की जो उसमें से देखी, सिस्टम देखा मैंने, तो मैंने कहा अरे यार एक मंत्र से इतने सारे साधक बेचारे प्रयोग मांग रहे हैं, उन्हों के पास प्रयोग कितने बताऊंगा मैं, तो क्यों ना कि उन्हों के जो इष्ट है ये तीन ही होते हैं और ये ज़्यादा चलते हैं मित्रों, बाकी कोई देवता इतना जागृत नहीं होता। ये तीन देवता प्रमुख देवता, ये तीन ही जागृत है, महाकाली, हनुमान बाबा, भैरव बाबा, ये तीन देवता फुल जागृत है आज के ज़माने में, कलयुग में। तो इसीलिए मैंने आप सभी के लिए ये मंत्र लाया और ये वीडियो बनाया हूँ। अब इस मंत्र का मैंने बाकी वाले प्रयोग बताए, उसी तरीके से कर सकते हो, ठीक है ना। कैसी भी मैली को बुलाना हो, मैली चीज़ लगी हो किसी को, जिन बिन, तो इसी मंत्र से बोलता है, इसी मंत्र से भागता है, ठीक है ना। तो मैंने बताया उसमें हांडी वाला भी प्रयोग आप कर सकते हो, और भी बहुत सारे तरीके बताए हुए मेरे। हांडी वाला प्रयोग कर सकते हो, इसी मंत्र से धागा बना के देना, किसी को मैली चीज़ लगी हो, इसके हर, इससे हर प्रकार की मैली चीज़ें कटती हैं। कोई भी नाथ संप्रदाय से कैसा भी साधक हो, इन तीनों में से अगर किसी की साधना करना चाहे तो मेरे से संपर्क करें। व्हाट्सअप नंबर है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, व्हाट्सअप कर दें, ठीक है ना मित्रों। इसका प्रयोग यही है कि किसी के ऊपर भूत प्रेत लगा हो, मैला या दूसरा भी लगा तो भी हाजिर होता, मैला तो नहीं, तो उसको क्या करो कि दोनों हाथों में कपूर दे के इस मंत्र को ग्यारह बार पढ़ो और उसकी तरफ फूंक मारो तो उसके ऊपर सवारी आ जाती है। और नहीं तो चार पाँच पाँच लौंग दोनों हाथों में पकड़ा के फूंक मारो, और नहीं आती तो उसको लौंगों को जलाओ, जला के फिर मंत्र पढ़ो, तुरंत उस पर सवारी आता है। बात करो, उसको हटाओ। बाकी कील कीलने के वगैरह के सभी चीज़ों के मैंने भूत कैसे कीलते हैं, कैसे करते हैं, वो मंत्र दिए हुए। इस एक मंत्र से एक नहीं करोड़ों काम होते हैं, ठीक है ना। इसका भी प्रयोग मैं बताऊंगा जो भैरव साधक जुड़ेंगे उन्हों के लिए, ठीक है मित्रों। तो जय सिया राम, जय हनुमान बाबा। अगर इसका कोई और भी इसका और प्रयोग आप जैसे मेरे बाकी वाले मंत्र हैं, मेरे जो खुद के दिए हुए, उन मंत्रों में से प्रयोग देख के आप और तरीके से भी प्रयोग कर सकते हो। हांडी में उतार सकते हो या मटकी में बिठा सकते हो या धागा वगैरह कैसे इक्कीस बार ग्यारह बार पढ़ के धागा देना, उसी तरीके से कर सकते हो, है ना मित्रों। तो ठीक है मित्रों, जय सिया राम, जय हनुमान।